दोस्तों, श्रीलंका के बाद अब आएगी बांग्लादेश की शामत। बीसीसीआई ने कर दिया है इस साल की सबसे रोमांचक T20 सीरीज का ऐलान। अब बांग्ला टाइगर्स के खिलाफ दो दो हाथ करेगा हिंदुस्तान। तो आखिर कब होने वाला इंडिया बांग्लादेश के बीच T20 सीरीज का शुभारंभ? कितने मैचों की खेली जाएगी ये सीरीज? किन मैदानों का किया गया चयन? किस नए समय पर शुरू होंगे इस T20 सीरीज के मैच? सभी मैचेस ये सब तो हम आपको दिखाएंगे ही, साथ ही साथ भारत की नई और सबसे खतरनाक प्लेइंग इलेवन और कहां देख सकते हैं आप ये मैच बिल्कुल मुफ्त में, ये सब भी दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि इंडिया और बांग्लादेश में ये कौन है T20 सीरीज अपने नाम कर पाएगा? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, T20 में तो इस समय भारत का दबदबा पूरी दुनिया में देखने को मिल रहा है। टीम इंडिया विश्व चैंपियन बनी। हालांकि इंडिया का श्रीलंका दौरा तो थोड़ा खट्टा मीठा रहा, जहां T20 सीरीज में तो टीम इंडिया ने आसानी से तीन शून्य से सीरीज का सूपड़ा साफ कर दिया, लेकिन वनडे सीरीज में श्रीलंका ने भारत का सूपड़ा साफ करते हुए हिसाब बराबर किया। हमारी वनडे टीम को दो शून्य से धूल चटाकर इतिहास लिखा, जिसके कारण पूरा हिंदुस्तान मायूस हो गया था। लेकिन अब भारतीय फैंस के कुछ खुशियां दोगुनी होने जा रही हैं, क्योंकि अब एक नए दौर का ऐलान हो चुका है, जिसमें फन भी होगा, एक्साइटमेंट भी होगा और मैदान पर ऐसी तगड़ी जंग होगी जो पहले कभी नहीं देखने को मिली। जी हां दोस्तों, आपको बता दें बहुत जल्दी टीम इंडिया का बांग्लादेश दौरा शुरू होने जा रहा है, जिसमें इंडिया और बांग्लादेश के बीच रोमांच T20 सीरीज का आयोजन किया जाएगा। हालांकि ये सीरीज बांग्लादेश में नहीं बल्कि हिंदुस्तान में खेली जाएगी, क्योंकि बांग्लादेश में कैसे हालात हैं ये तो आपको मालूम ही है। वहां के लोग सुरक्षित नहीं है तो हम अपनी टीम इंडिया को वहां तो बिल्कुल नहीं भेज सकते हैं। इसीलिए बहुत जल्द बांग्लादेश की टीम इंडिया आने वाली है। इसके पूरे स्केड्यूल का ऐलान किया जा चुका है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, भारत और बांग्लादेश के बीच ये तीन मैच की T20 सीरीज खेली जाने वाली है, जिसकी तारीख सामने आ चुकी है। पहला वनडे मैच बारह अगस्त को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। इसके बाद ये कारवां पहुंचेगा दिल्ली, जहां सोलह अगस्त को इंडिया और बांग्लादेश अरुण जेटली स्टेडियम में दूसरे T20 मैच में दो दो हाथ करते हुए नजर आने वाली है। तो फिर अंत में सीरीज का फुल और फाइनल तीसरा T20 मैच कोलकाता के ईडन गार्डन में खेला जाने वाला है। और इस T20 सीरीज में रोमांच तो अपनी सभी हदों को पार करेगा। जैसा हमेशा होता है, इंडिया और बांग्लादेश के बीच हमेशा कांटे की टक्कर होती है। इस पूरी सीरीज का लाइव प्रसारण डिज्नी प्लस हॉटस्टार के प्लेटफॉर्म पर किया जाएगा, जहां बिल्कुल मुफ्त में ये सीरीज देख सकते हैं। वहीं टीवी स्क्रीन पर आपको स्टार स्पोर्ट्स के चैनल का सहारा लेना पड़ेगा। और ये T20 सीरीज टीम इंडिया किसी भी कीमत पर हारना नहीं चाहेगी। इसी कारण बीसीसीआई भी काफी सीरियस हो चुकी है। जैसा कि आप तो जानते ही हैं कि श्रीलंका के खिलाफ जब T20 सीरीज हुई थी, तब सूर्यकुमार यादव की कप्तानी में टीम इंडिया ने बड़ी आसानी से श्रीलंका को किसी मच्छर की तरह मसल कर रख दिया था। लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ शायद चुनौती उतनी आसान नहीं रही, क्योंकि भारत की पिचेस अलग बर्ताव करती हैं और बांग्लादेश के पास भी एक से एक धुरंधर खिलाड़ी हैं।
ऐसे में बीसीसीआई ने सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए भारत की प्लेइंग इलेवन में कई बड़े बदलाव किए हैं। कप्तान तो एक बार फिर से सूर्यकुमार यादव ही रहने वाले हैं, लेकिन हार्दिक पांड्या भी भारत की प्लेइंग इलेवन में रहेंगे, उन्हें उपकप्तान बनाया गया है। इसके साथ ही साथ कई नए चेहरे भी इस टी सीरीज के लिए इंट्रोड्यूस किए गए। जी हां दोस्तों, अब चलिए बीसीसीआई द्वारा तैयार की गई भारत की स्क्वाड भी हम आपको दिखा देते हैं। तो जहां पहले टी के लिए ओपनिंग क्रम में हमें यशस्वी जायसवाल के साथ अभिषेक शर्मा की खतरनाक जोड़ी बांग्लादेशी गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाते नजर आने वाली है। ये दोनों टी में कितने खतरनाक हैं ये तो किसी से छुपा नहीं है। तो नंबर तीन के पायदान पर खुद कप्तान सूर्यकुमार यादव के बल्ले का जादू हमें देखने को मिलने वाला है। चौथे नंबर पर ऋषभ पंत सूर्य का साथ निभाते नजर आने वाले हैं, जिन्होंने पिछले टी सीरीज में लाजवाब काम किया था। साथ ही वो विकेट कीपर की भूमिका भी निभा। उनके बाद नंबर पांच की पोजीशन पर शिवम दुबे को अपने बल्ले से जलवा दिखाने का मौका हेड कोच गौतम गंभीर और बीसीसीआई द्वारा दिया गया। हालांकि वनडे सीरीज में तो उनका प्रदर्शन खराब था, लेकिन टी में वो एक अलग ही बीट्स बन जाते हैं। छठे पायदान पर हमें नजर आएंगे माइटी रिंकू सिंह।